हेलो एब्रिवान वेल्कम बैक टू माई चैनल प्रासितू रेस्पीज और ब्लॉक्स तो फ्रेंट्स आज के वुडियो में हम सिक्स बहुत ही कमाल की ब्यूटी टिप्स के बारे में जानेंगे किसी ने आपको नहीं बताये होंगे जरूर सुने नमबर वन थोड़ी सी बैसलिन ले आधी चम्मच चीनी मिलाएं एक चम्मच सहद मिलाएं और एक दो बुन निवू की रसके डालें फिर सबको अच्छे से मिक्स कर लें मिक्स करने के बाद अपने होटों पर लगाएं और हलके हलके उंगलियों से मालिस करें फिर होटों को पेसे पोच ले या फिर पानी से धो ले ऐसा करने से आपके होट फटेंगे नहीं और बिंटर में गुलाबी भी बने रहेंगे नमबर टू फाउंडेशन में थोड़ा सा कंसीलर मिला कर लगाने से फाउंडेशन का सेड़ डार्क हो जाता है जिससे चेहरे पर आप फाउंडेशन को कंसीलर में मिला कर लगाएंगे तो फाउंडेशन चेहरे पर बिल्कुल मिक्स हो जाएगी नमबर थ्री अगर आपकी एडिया फटी हुई और रूखी है तो आज हम आपको एक बहुत ही अच्छा सा टिप्स बताने वाली हूँ एक टब या फिर बाल्टी ले उसमें गुनगुना पानी डाले फिर उसमें कोई भी सैंपू डाले फिर अच्छे से मिक्स कर ले और अपने पैरों को इसमें 10 से 15 मिनट तक पैरों को उसी पानी में रखे फिर पैरों को रगड ले अच्छे से धोले और नारियल तेल से मालि हैं इससे आपके पैड सरदियों में फटेंगे नहीं रूखे बेजान भी नहीं रहेंगे नमबर फोर ठंड के मौसम में इसकिन जादा ड्राइ होती है इसलिए अपने आखों के आसपास के इसकिन का ध्यान रखें सुबह और रात में सोते वक्त बदाम के तेल से या क्रीम से हलकी उंगलियों से मालिस करें ऐसा करने से आखों के नीचे जूटियां जल्दी से नहीं आती है घर का ताजा एलोवेरा ले और उसको धोर के मिक्सी में पीस ले फिर उस पेश्टुक से नहाने से पहले बालों में एक घंटा पहले लगा ले और फिर बालों को धो ले इससे आपके बाल बहुत ज़्यादा साइनिंग करेंगे और ज़ड़ना भी कम हो जाएगा अकसर ठंड के मौसम में हम पानी पीना कम कर देते हैं जिससे हमारी इसकिन ड्राई होने लगती है जिससे जूर्जयाँ चल दे आने लगती है इन सब से बचने के लिए ठंड के मौसम में खुब पानी पीए पानी हमेशा गुनगुना करके ही पीए इससे आपका सरीर और चेहरे पर नमी भी बने रहेगी। फाउंडेशन को हलका डार्क सेड देने के लिए फाउंडेशन में राई के दाने के बराबर हल्दी मिलाएं। फाउंडेशन में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर लगाने से चेहरे पर बहुत अच्छा निखार आता है। साथ ही फाउंडेशन का सेट डार्क हो जाता है और चेहरे पर मेकप बहुत लंबे समय तक टिका रहेगा, चेहरा बहुत ही ज़्यादा ग्लो करेगा। जब भी आप लिपिस्टिक लगाएं तो आपको कुछ न्यू सेट ट्राई करना है तो जब आप होटो पर लिपिस्टिक लगाएं फिर होटो पर आप थोड़ा सा हाईलाइटर उंगली की सहता से लगा ले, खास कर नेचे वाले होट पर, ऐसा करने से होट बहुत ही ताले और अच्छे से मिक्स कर ले, फिर अपने चेहरे पर इस पेस्ट को लगा ले, इसको पांच मिनट तक रखे और फिर हलके हलके हाथों से दो मिनट के लिए मालिस करें और फिर चेहरे को धोले, ऐसा करने से आपके चेहरे के डलनेस दूर होगी, चेहरा चमकदार आप इंपल्स इन सब से आप बचे रहेंगे नमबर 9 चेहरे पर कभी भी बार-बार हाथ नहीं लगाना चाहिए इससे चेहरे पर इंफेक्शन हो जाता है इसलिए चेहरे पर बार-बार हाथ आप कभी भी ना लगाएं तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो यूस्फुल रही हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें अगर आप चैनल पे पहले बार आएं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि मेरे नेक्स्ट आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जरूर मिले मिलेंगे ऐसे ही एक और यूस्फुल वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल रखेगा थैंक्स फर वाचिंग